हाँ जी, इस वक्त पाकिस्तान में जो हैजानी सूरत हाल है, बेचैनी है, ख़ास तौर पर सियासी अदम इस्तेहकाम जो है उसकी वो एक वजह है। और मैं समझता हूँ कि क्योंकि कौमों पर सैलाब और ज़लज़ले इस तरह के हालात आते हैं मगर कौमें निकल जाती हैं, मगर कौमों में अगर बेचैनी हो, इंतशार हो और एक जो सूरत हाल है सियासी तौर पर अदम इस्तेहकाम की, उस हवाले से मुझे, मैं अफसोस से कह रहा हूँ कि मुझे बहुत मुश्किल लग रहा है कि पाकिस्तान जो है वो इस वक्त जिन हालात से गुजर रहा है और उनके उनके जो ज़िम्मेदार हैं वो सारे ही हैं। मैं ये कहूँगा उसमें चाहे वो नून लीग हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो इमरान खान हो या चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट हो, ये सब ज़िम्मेदार हैं। क्योंकि मुल्क अगर एक तरफ चलता है तो जो एक लालच है हुकूमत संभालने का, वज़ीर आज़म बनने का या अपनी मर्ज़ी का वज़ीर आज़म लाने का, तो ये खिंचातानी जो है शुरू हो जाती है। लेकिन इस वक्त जो इमरान खान का जो किरदार है वो बहुत ही अजीब व गरीब है, एक गैर ज़िम्मेदाराना है। और आप अगर इस तरह से देखें कि पहले तो ये मुझे समझ नहीं आती कि एक इतना बड़ा शख्स यू टर्न जो है उसको अच्छा समझता है। दूसरी बात मुझे समझ नहीं आती कि जो इमरान खान के जो फॉलोअर्स हैं वो आंखें बंद करके, यानी सोचे समझे बगैर उसको फॉलो कर रहे हैं। आपका ताल्लुक किसी भी पार्टी से हो सकता है, चाहे आप नून लीग से हैं या पीपल्स पार्टी से हैं, लेकिन कोई भी जो शख्स है वो एक इंसान है, गलती कर सकता है। लेकिन यहाँ पी टी आई की ख़ास तौर पर जो मैं बात कर रहा हूँ, मेरे अपने बहुत सारे दोस्त मुझसे इस वजह से नाराज़ हैं कि मैं इमरान खान की बातों पर तनकीद करता हूँ। मैं करता हूँ और करता चला जाऊँगा, क्योंकि मेरा ताल्लुक ना तो नून लीग से है, ना पीपल्स पार्टी से है, ना पी टी आई से है। मैं वो बात कर रहा होता हूँ जो मुझे समझ में आ रही होती है। आप इमरान खान की बात जो है, क्योंकि इस वक्त वो जलसे कर रहे हैं, मुल्क में सैलाब से तीन करोड़ से ज़्यादा लोग जो है मुतासिर हैं और वो जलसे जलसे कर रहे हैं और हर एक जलसा पैंतीस से चालीस करोड़ रुपए का तकरीबन इतनी लागत आती, और ग्यारह बारह जलसे वो कर चुके हैं सैलाब के बाद। इससे पहले के जो है उनके उनकी बात नहीं कर रहा, तो तीन चार अरब रुपया जो था वो सिर्फ इन जलसों में हुआ। उसके बाद फिर वो अमेरिका के हवाले से जो उन्होंने बयानिया दिया था कि जनाब ये साजिश हुई है, आज तक एक सबूत जो है वो नहीं ला सके हैं वो, क्योंकि कोई भी जो बंदा है वो किसी पर इल्ज़ाम तो लगा सकता है, लेकिन उसका सबूत दिए बगैर अगर आप किसी पर इल्ज़ाम लगाते हैं तो ये एक मुनाफ़क़त, मैं इसको कहता हूँ, ये मुनाफ़क़त होती है। ए, वही अमेरिका जिसने बकौल इमरान खान के इमरान खान की हुकूमत का तख्ता पलटा, उसको तख्ता जो है वो उड़ा दिया, उसने अरबों रुपए जो है वो इम्पोर्टेड हुकूमत बकौल इमरान खान के दिए। आज इमरान खान जो है वो उनके साथ बातचीत करते हैं, उनके साथ, और किसी को भी अमेरिका के मुखालिफ नारा जो है वो लगाने नहीं देते। जलसों में छोटी सी आवाज़ में कहते हैं अमेरिका के बारे में, लेकिन उनके लोगों के साथ, उनके जो ज़िम्मेदारान हैं उनके साथ मिलते हैं। फिर अभी आपने देखा कि के पी के के अंदर छत्तीस गाड़ियाँ जो है अमरीकी इमदाद की उन्होंने वसूल की। तो ये मुनाफ़क़त होती है, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि अगर आपका कोई घर तबाह करता है, आप उसी शख्स के साथ बैठ जाएं और उसके साथ बैठ के तो आप खाएं पिएं और यानी कोई एहतजाज ना करें, लेकिन अपने घर वालों के साथ आप एहतजाज करें और उनके साथ लड़ें, तो ये मुनाफ़क़त होती है। इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, ये चले अफवाज पाकिस्तान के हवाले से या जनरल बाजवा के हवाले से इमरान खान के जो मौक़िफ़ है वो आप सबको मालूम है कि किस कदर खौफनाक। और अब उन्होंने अपने जो पी टी आई के जो नौजवान हैं उनको गलत साइड पे लगा के अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो बयानात आपने देखे सोशल मीडिया पे, अब वो आर्मी चीफ के हवाले से ये ये कहते हैं कि जनाब उनको एक्सटेंशन जो है वो मिलनी चाहिए, चाहे वो टेम्पररी क्यों ना हो, क्योंकि ज़ाहिर है कि एक्सटेंशन तो एक्सटेंशन है, चाहे वो एक दिन की क्यों ना हो। अभी जो उनके बयान चल रहे हैं तो यू टर्न लेते हैं, आज कुछ कह रहे होते हैं, कल कुछ कह रहे होते हैं। इससे भी एक अजीब सी हैजानी कैफियत है, एक अजीब सा माहौल है पाकिस्तान की सियासत में। सैलाब से अभी जान नहीं छुटी, डेंगी ने जो है वो अपना कंट्रोल जो है वो उसके अपने पंजे जो है वो गाड़ने शुरू कर दिए हैं। तो ये बड़ी अजीब व गरीब सूरत हाल है। मेरी दरख्वास्त है पी टी आई के ख़ास तौर पर जो फॉलोअर्स हैं उन उनसे कि आप इमरान खान से प्यार ज़रूर करें, लेकिन अंधी जो अंध, अंधा जो एक प्यार होता है या अंधी तलकीद जो होती है उससे गुरेज करें और गलत को गलत और सही को सही कहें। आप कोई भी हो, चाहे वो नवाज शरीफ हो या इस वक्त जो पाकिस्तान की सूरत हाल है, मैं खुल के कहता हूँ कि इस, इसका सबसे बड़ा जिम्मेदार जो एस्टेब्लिशमेंट है, क्योंकि एक हुकूमत चल रही थी दो हज़ार तेरह के इलेक्शन के बाद, इमरान खान को लाने के लिए सारा सेटअप जो है वो लगाया गया। उसमें हमारी अदालतों का किरदार, हमारी जो अस्करी अदारे हैं उनका किरदार, ये ढकी छुपी बात नहीं है। आज पाकिस्तान जिन हालात पे खड़ा है उनके जिम्मेदारान सबसे ज़्यादा वो हैं। तो आप इन चीज़ों को देखें और मैं फिर कहता हूँ कि दुआ करते हैं पाकिस्तान के लिए कि खुदा पाकिस्तान की हिफाजत करे और जो भी आगे सूरत हाल है मुझे संभलती हुई नज़र नहीं आ रही। चलें, खुदावंद पाकिस्तान के साथ हो, पाकिस्तान जिंदाबाद।